नमस्कार, जय हिंद। आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल pharmacy Point में। तो अगर आप उत्तर प्रदेश में एक medicalstore ओपन करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको यूपी एफएसडीए यानी कि Uttar Pradesh food and drug administration department से आपको लाइसेंस लेना होता है, जो कि कुछ इस तरह का आपको देखने को मिल जाता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं फॉर्म ट्वेंटी लिखा हुआ है, ठीक है। तो जो भी रिटेल ड्रग लाइसेंस होता है यानी कि फुटकर medicalstore का लाइसेंस होता है, वो फॉर्म ट्वेंटी और फॉर्म ट्वेंटी वन में जो है वो दिया जाता है। तो अगर आपने फार्मास्यूटिकल ज्यूरिस्प्रूडेंस पढ़ा होगा तो वहाँ पे आपने देखा होगा कि टोटल तीन तरह के जो यहाँ पे लाइसेंस हैं वो दिए जाते हैं ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट के अंतर्गत, ठीक है। तो देखिए जो हमारे यहाँ पे फॉर्म ट्वेंटी है, इसमें लिखा गया कि licence to sell stock or exhibit or offer for sale distribute drugs other than those specified in schedule C, C one and X, ठीक है। तो देखिए ऐसी मेडिसिन जो कि शेड्यूल सी, सी वन और एक्स में नहीं आती हैं, उनको आप इस लाइसेंस की हेल्प से आप उनको सेल कर सकते हैं, उनका स्टॉक अपने अपने पास रख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे आपका जो भी फर्म होगा, ठीक है, आप जिस नाम से medicalstore ओपन करना चाहते हैं उसका यहाँ पे जो है वो यहाँ पे नाम लिखा रहता है। उसके बाद यहाँ पे प्रोप्राइटर का जो है वो यहाँ पे नाम लिखा रहता है। Is hereby licence to sell stock or exhibit or offer for sale or distribute by retail drug, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे बिल्कुल क्लियर लिखा है कि आप इसमें केवल फुटकर जो है आप इसमें बिजनेस कर सकते हैं, आप यहाँ पे सीधे रिटेल का यहाँ पे बिजनेस कर सकते हैं, ठीक है, जो भी यहाँ पे मेडिसिन वगैरह है उनका, ठीक है। अब यहाँ पे दिया गया है कि of the drug and cosmetic rules 1945 on the premises situated at, तो यहाँ पे जो है वो आपका यहाँ पे एड्रेस रहता है जहाँ पे कि आपकी मेडिसिन शॉप है, मेडिकल शॉप है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपका उत्तर प्रदेश लिखा रहेगा और यहाँ पे आपका पिन कोड जो है वो यहाँ पे लिखा गया होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे दिया गया कि name of qualified person in charge, ठीक है। तो जो भी आपका medicalstore ओपन होने वाला है वहाँ पे pharmacist कौन है, तो देखिए यहाँ पे pharmacist का जो है वो यहाँ पे नाम लिखा रहेगा। उसके बाद उसकी यहाँ पे क्वालिफिकेशन लिखी रहती है, डी फार्मा या फिर बी फार्मा, जो भी आपने pharmacist रखा होगा, या फिर अगर आप pharmacist खुद हैं तो यहाँ पे आपका नाम लिखा रहेगा, यहाँ पे आपकी क्वालिफिकेशन लिखी रहेगी और यहाँ पे उनका वर्क रोल लिखा रहेगा जो कि यहाँ पे pharmacist लिखा हुआ है। और यहाँ पे यूपी pharmacy काउंसिल का जो रजिस्ट्रेशन नंबर होता है वो यहाँ पे लिखा गया होता है। अब देखिए यहाँ पे दिया गया कि कैटेगरीज ऑफ ड्रग, यानी कि drugs other than those specified in schedule C, C one and X. तो जो हमारा शेड्यूल सी है, सी वन है और एक्स है, इसको छोड़ के जो भी ड्रग्स आती हैं उनको आप यहाँ पे इस लाइसेंस की मदद से आप यहाँ पे सेल कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे दिया गया होता है डेट ऑफ लाइसेंस इश्यू, ये लाइसेंस जिस डेट को इश्यू होता है उसका यहाँ पे डेट दिया गया होता है। उसके बाद यहाँ पे आपका लाइसेंस नंबर जो है वो यहाँ पे लिखा गया होता है और यहाँ पे और यहाँ पे लाइसेंसिंग अथॉरिटी का यहाँ पे ऊपर यहाँ पे नाम लिखा गया होता है। अब देखिए यहाँ पे इसकी कुछ कंडीशन है, जो भी ड्रग लाइसेंस जो है वो इश्यू किया जाता है। तो यहाँ पे दिया गया कि this licence shall be displayed in a prominent place, ठीक है। तो जो भी आपका medicalstore है वहाँ पे आपको इस लाइसेंस को डिस्प्ले करना होगा। आप इसको चाहें तो इसको फ्रेम करवा सकते हैं और अपने दुकान में इसको जो है आप यहाँ पे लगवा सकते हैं, ठीक है।
उसके बाद जो drug and cosmetic act nineteen forty nineteen forty में दिया गया है उन सभी रूल्स को आपको यहाँ पे फॉलो करना होगा। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे कंडीशन जो है वो यहाँ पे दी गई होती हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे दिया गया है कि यहाँ पर एक, यहाँ पर एक और बात लिखी गई है, ठीक है, कि the licensee shall inform the licensing authority in writing in the event of any change in the constitution of the firm operating under the licence, ठीक है। तो देखिए जो आपका ड्रग लाइसेंस है इसमें अगर कोई भी चेंज होता है, जैसे कि आपका एड्रेस चेंज हो आपका होता है या फिर अगर आपका pharmacist जो है वो अगर चेंज होता है तो आप उसकी सूचना ड्रग डिपार्टमेंट को देंगे, ठीक है। ये सारी बातें यहाँ पे लिखी गई है, ठीक है, आप इसको ध्यान से पढ़ सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे लिखा गया कि this licence is valid till the licence holder should deposit retention fee to extend validity of the licence on or before this date, ठीक है। तो देखिए जो आपका यहाँ पर ड्रग लाइसेंस है ये फाइव ईयर के लिए वैलिड होता है और इसके पहले आपको इसका रिन्यूअल जो है वो करवाना पड़ता है, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे देखा फॉर्म ट्वेंटी को, इसके बाद यहाँ पे एक फॉर्म ट्वेंटी वन भी जो है वो यहाँ पे दिया जाता है, ठीक है। देखिए यहाँ पर एक और जो है यहाँ पे आपको लाइसेंस देखने को मिलता है जो कि फॉर्म ट्वेंटी वन में होता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब इसमें लिखा गया कि licence to sell stock or exhibit or offer for sale or distribute by retail drug specified in schedule C and C one excluding those specified in schedule X, ठीक है। तो जो भी शेड्यूल एक्स के अंतर्गत जो भी मेडिसिन आती हैं, जैसे कि आपका नारकोटिक्स ड्रग्स हो गया, ठीक है, ये सारी आती हैं किसमें, शेड्यूल एक्स में। इनको आप इस लाइसेंस से सेल नहीं कर सकते हैं। अगर आप नारकोटिक्स कैटेगरी के ड्रग्स को सेल करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको अलग से एक ड्रग लाइसेंस बनवाना होगा, ठीक है। तो इसमें जो बेसिकली जो भी हमारे पास वैक्सीन वगैरह आते हैं वो इसमें आते हैं। तो सेम जो यहाँ पे लाइसेंस का फॉर्मेट है वो बिल्कुल ऐसे ही होता है, बस यहाँ पे जो यहाँ पे मैटर दिया गया है ये बस चेंज रहता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे name of qualified person in charge, तो वही यहाँ पे नेम लिखा रहेगा, क्वालिफिकेशन लिखा रहेगा, वर्क रोल यहाँ पे लिखा रहेगा, categories of drugs, drugs specified in schedule C and C one excluding those specified in schedule X, ठीक है। तो इस लाइसेंस की मदद से, यानी कि जो फॉर्म 21 है इसकी मदद से आप ऐसी मेडिसिन को सेल कर सकते हैं जो कि शेड्यूल सी और सी वन में आती हैं, लेकिन वो शेड्यूल एक्स में नहीं आती हैं। बाकी यहाँ पे डेट दिया रहेगा, यहाँ पे दिया गया होता है और यहाँ पे लाइसेंस नंबर लिखा होता है और यहाँ पे लाइसेंसिंग अथॉरिटी जो है वो लिखा गया होता है। उसके बाद यहाँ पे कंडीशन ऑफ लाइसेंस होता है। अब देखिए मैं आपको यहाँ पर एक और बात बता देता हूँ, जो आपका यहाँ पे लाइसेंस है इसमें प्रोपराइटर और pharmacist दोनों अलग-अलग भी हो सकते हैं और प्रोपराइटर और pharmacist दोनों एक भी हो सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हमारे केस में, यहाँ पे जो हमारे केस में प्रोपराइटर और जो pharmacist है, ठीक है, ये दोनों एक ही हैं, इसलिए यहाँ पे आपको एक ही फोटो जो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। और यहाँ पे लिखा गया कि this licence is valid till, तो यहाँ पे आपका डेट दिया गया रहता है, तो जिस डेट को आपका इश्यू होता है उसके फाइव ईयर का, फाइव ईयर के बाद का जो डेट है वो यहाँ पे लिखा गया होता है, ठीक है। उसके बाद जो आपका यहाँ पे ड्रग लाइसेंस है उसको आपको रिन्यूअल करवाना होता है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी, आप इस वीडियो को लाइक करें, साथ में जो भी आपके फ्रेंड्स हैं जो कि medicalstore ओपन करना चाहते हैं उनके साथ इस वीडियो को जरूर से शेयर करें। जय हिंद।